हेलो फ्रेंज, मेरी चैनल पर आका स्वारत है आज मैं आपको डालो रोटी बनाना सिखाऊंगी सबसे कहे हमें एक मग लेंगे उसमें हम पेले थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और फिर हम थोड़ा सा प्राउन कलर का मशाना डालेंगे अब हम में सबसे को बिलाएंगे और ये बन गई डाल का पानी अब हम इसमें डाल तरा तरा के डाल डाल डालेंगे अब हम इन सब को मटाएंगे और ये हमारी बन गई त्यार हो गई डाल अब अब ये अच्छी तरस से त्यार नहीं गुए ये इसले हम इसे तोड़ी देल के लिए त्यार होने के लिए रख देंगे और अब वारी आ गई है रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हम आट्टे का पूरा सा पीस लेंगे और उसे ऐसे करके चकले पर रख देंगे और अब हम इसे बेलना स्टाट कर रहे हैं अगर ये चिपके बेलन पर तो इसे ऐसे नीचे से पकड़के उतार ले अगर अब हमें ये एक साइड से बेली हमने अब इसे ऐसे लखके बेलना है अब हम इसे ऐसे मोड लखके इस साइड से बेलेंगे अब ये हमारी एक रोट्टी त्यार हो गए अब हम इसे गास पर रखेंगे अब हम रोट्टी को ऐसे करेंगे और तबे पर रख देंगे तक जब तक ये वली रोट्टी त्यार होते है ततक हम उसे रोट्टी त्यार कल विते है अब हम उसे बेलेंगे अब हम उसे बेलेंगे रोट्टी जाल जाएगी ये बन गई अब ये हमाले दूसरे रोटी भी बन गई अब हम दूसरे रोटी बनाना इक और बना दूसरे रोटी बनाना स्टाफ कर लाए है दाल को चक कर लो बन गई है नहीं बन गई है नहीं नहीं तो दिखास को चक लोगा जो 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 अब हमारी दोनो रोटी बन गई है और अच्ची सी रोटी बन गई जा रहे है तो तक हम दाल को चेक कर लेते हैं कि वो त्यार गोगे या नहीं दाल अच्छे से त्यार हो गई है बन गई है इसलिए हम इसमें थोड़ा सम नमक डालेंगे अब हमारी दाल अच्छे से त्यार हो चुकी है और हमारी तीसी रोटी भी त्यार रोटी बन चुकी है और हमारी तीनों रोटी बन चुकी है अब हम इसे ऐसे बुल करके या ऐसे कॉर्णर पर रख देंगे अब हम डाल को प्लेट में डालेंगे वो भी थोड़ी थोड़ी करके अब हम अब हमारी तीनों प्लेटे त्यार हो चुकी है और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लेज इसे लाइक और शेर दोनों करेगे बाई बाई